अनंत उपकारी निर्ग्रंथ सद्गुरुदेव आप्तज्ञानी पूज्य श्री Virat गुरु जी को भाववंदन। जय हो। सम्यक्त्व, सम्यक अवस्था, यानी हमारे होनेपन की एक न्यूट्रल अवस्था, निष्पक्ष, निकांक्ष, निशर्त। वो अवस्था जहाँ पर किसी प्रकार का कहीं कोई, हम जो कहते हैं ना, झुकाव नहीं है, वो मध्य में है। जो हो रहा है सब स्वीकार्य, जो हो रहा है सब अच्छा, सब मेरे अर्हता को जगाने में सहयोगी। अर्हता, योग्यता। जब स्वयं की योग्यताओं पर भरोसा होता है, विश्वास होता है और प्रतिक्षण भीतर ये एक भाव है कि मैं प्रतिक्षण उन सारी चीज़ों को अपने से अलग करता चला जाऊं जो मेरी योग्यता को कहीं कुंठित कर रहे हैं, उसको खिलने में सहयोगी नहीं है, उसको कहीं ना कहीं रोक रहे हैं, आवरित कर रहे हैं। जब ये सारे आवरण हम एक एक कर कर, जानकर, देख कर, समझ कर हटाते चले जाते हैं तो भीतर की वो योग्यता खिलती चली जाती है। और वो योग्यता जब स्वयं अपने होनेपन में है तो वह सम अवस्था में है ही। अब ज़रा हम देखें कि वो कौन से कारण हैं जिसके कारण हमारी योग्यता आवरित हो जाती है और हमें स्वयं अपने होनेपन पर, अपने आत्मा की योग्यता पर शंका उत्पन्न होने लग जाती है। कल हमने बात की थी और सायंकालीन हमने प्रतिक्रमण भी किया कि हम ज़रा देखें हम कहाँ कहाँ पर खुद को अच्छा प्रमाणित करने का प्रयास कर रहे हैं, हम कहाँ कहाँ अच्छे और बुरे में हम कहीं ना कहीं झूल रहे हैं। ये अच्छा प्रमाणित करने का प्रयास, या मैं कहूँ कि अच्छा प्रमाणित करने की इच्छा हमारे भीतर क्यों आती है? क्यों चाहते हैं कि हम दूसरों की नज़र में अच्छे बने? क्यों हमें बार बार हमें आसपास के लोगों से सर्टिफिकेट चाहिए, और बार बार नहीं, लगभग हर रोज़ चाहिए, और वही व्यक्ति हैं, वही व्यक्ति, गिने चुने व्यक्ति। हम बार बार ये कहते हैं अरे हमने ऐसा कर लिया तो लोग क्या कहेंगे, अगर हमने ऐसा नहीं किया तो लोग क्या कहेंगे। ये LK के फैक्टर हमारे ऊपर प्रतिक्षण जैसे लटकता रहता है एक नंगी तलवार की तरह, और हम उस तलवार को देखने के चक्कर में अपने भीतर झांकना छोड़ देते हैं। है कि नहीं? ऐसा ही होता है ना। कल प्रतिक्रमण करते हुए शायद आपने ऐसे बहुत सारे वाक्य देखे होंगे, ऐसे बहुत सारे क्षण देखे होंगे जब आपने वो सब कुछ किया जो आप भीतर से नहीं चाहते थे करना। आपके भीतर कहीं कोई कारण ही नहीं था उसको करने का, वो सब आप जानते थे अनावश्यक है, लेकिन फिर भी हमने किया। क्यों किया? लोग क्या कहेंगे। हमें लोगों की नज़र में अपनी सो कॉल्ड इमेज को बचाना है। और वो कब हुआ? जब हम अपनी इस अवस्था के प्रति, अपनी इस वर्तमान अवस्था के प्रति, या कहूँ कि अपनी इस अर्हता के प्रति एक स्वीकार भाव में नहीं थे। हमारे भीतर कहीं ना कहीं शंका है, डाउट है अपनी योग्यता पर, अपनी काबिलियत पर, और यही कारण है कि हम चूक जाते हैं। जब हम स्वयं से चूकते हैं तो हमारी नज़र कहाँ जाएगी? बाहर। जब हम स्वयं पर डिपेंडेंट नहीं हैं तो हम कहीं और डिपेंडेंसी तलाश करेंगे, हम कहीं और शरणा तलाश करेंगे। और ये जो दूसरों से हमें वैलिडेशन चाहिए, ये कब ज़रूरी होता है? जब हमें स्वयं पर डाउट्स है, अपनी काबिलियत पर डाउट्स है। और वो काबिलियत, वो क्षमता हमने कई बार तो स्वयं ने परखी ही नहीं होती, जानी ही नहीं होती। हम देखें कि हम आसपास क्या करते हैं। हमें चाहिए कि ज़रा सा कुछ, कोई भी थोड़ी सी स्ट्रगल आए, थोड़ा सा कुछ चैलेंजेस आए और हमें लगेगा हाय ये चैलेंजेस क्यों आ रहे हैं मेरी ज़िंदगी में, सब कुछ सीधा सीधा क्यों नहीं चलता। अरे बाबा, अगर सब कुछ सीधा सीधा चलेगा, पानी अगर एक अवस्था में रहेगा तो आप स्वयं सड़ जाएंगे। जी, पानी जब तक एक फ्लो करता रहता है, और फ्लो कब करेगा? जब अप्स एंड डाउन्स है। फ्लो के लिए ज़रूरी है कि उस स्तर में बदलाव हो, और जब जब फ्लो करेगा तब तब वो स्टैग्नेंट नहीं होगा, यानी उसमें बदबू नहीं आएगी, पानी में सड़ांद नहीं आएगी। तो ये जो चैलेंजेस आ रहे हैं ये इसीलिए आ रहे हैं कि हम अपनी योग्यता को समझ सके, अपनी योग्यता पहचान सके और उसके कुछ और द्वार खोलें। जैसे आपने देखा होगा कि एक रबर बैंड सिंपली पड़ा है, राइट, वो पड़ा है और आप उसको लगता है कि ये इतना छोटा सा है, लेकिन जब आप उसे खींचते हैं तब आपको उसकी फ्लेक्सिबिलिटी का अंदाज़ा होता है, तब आप समझ पाते हैं कि ये कितना कार्य कर सकता है। जैसे आपके पास एक बैग है, उस बैग में आप कुछ सामान डालते हैं, उसकी आपको कैपेबिलिटी पता चल गई, लेकिन फिर आप उसमें कुछ और डालेंगे जब तक आपको लगता है कि हाँ इसमें इतना सामान आ सकता है, अब इससे ज़्यादा अगर मुझे चाहिए तो मुझे उस बैग को बड़ा करना पड़ेगा। अब बैग तो क्या है कि आपका जो है उसका एक जो मटेरियल है उसकी अपनी एक सीमा है, उसकी अपनी एक वॉल्यूम है, तो उसमें कोई चमत्कार नहीं है कि आप उसको खींचकर बड़ा कर देंगे। लेकिन जब वो बैग आप रिप्लेस करेंगे तो बड़े से करेंगे। उसी तरह से आप जब अपनी क्षमता एक बार पहचान लेंगे तो जब कोई चैलेंजेस आएंगे तब आप उसे एक्सेप्ट कर पाएंगे। लेकिन हम तो चैलेंजेस के नाम पर ही डाउट करने लग जाते हैं, ये मैं कैसे कर पाऊंगी, ये तो मुझसे हो ही नहीं पाएगा, ऐसा मेरे ही साथ क्यों होता है, मेरी ज़िंदगी में स्ट्रगल क्यों होता है। और आप नोट कीजिए, जब आप उस चैलेंज को ओवरकम करते हैं, यानी जो आपके जीवन में जो भी घटना आई है, जो अवस्था आई है, जो परिस्थिति आई है, सिचुएशन आई है, जो आपने कभी सोची भी नहीं थी, लेकिन जब आप उस मुश्किल को, उस हर्डल को पार कर लेते हैं, तब आपके भीतर आपकी जब योग्यता जो खिलती है, आपके भीतर आपकी काबिलियत खिलती है, तब आपको खुद नहीं पता होता। और अपने शब्दों को नोट कीजिएगा, आप कहते हैं मुझे तो बिल्कुल यकीन ही नहीं था कि मैं ये कर पाऊंगी, लेकिन मैंने कर दिखाया। किसको कर दिखाया? ज़माने को नहीं, स्वयं अपने आप को। पूज्य Virat गुरुदेव अपनी एक गीतिका में कहते हैं, जगा देती सुप्त पौरुष सदा मजबूरियाँ, तय होने को ही बनी है जगत में सब दूरियां। जब आप दूरी आपको दिखाई जाती है, इतना दूर मैं कैसे चल पाऊंगा, मैं कैसे कर पाऊंगा, लेकिन जब आप चलना शुरू करते हैं तब आपको समझ में आता है कि अरे इतना तो मैं कर ही सकता था, इससे ज़्यादा भी होता तो मैं कर लेता। अपनी आत्मा की योग्यता पर, स्वयं अपनी योग्यता पर हम भरोसा करें। और जब हम भरोसा करेंगे, यानी भरोसा करने का अर्थ क्या है, डाउट ना करें। जैसे आप बोलेंगे भरोसा तो हम करते ही हैं, लेकिन ज़रा देखिए डाउट भी तो करते हैं। अगर डाउट नहीं करते तो क्यों हम अपना भविष्य जानने के लिए दूसरों के पास जाते हैं? किसी से फेस रीडिंग करवाते हैं, किसी से अपने नाम के नंबर्स चेंज करवा रहे हैं, कहीं हम न्यूमरोलॉजी में जाएंगे, कहीं हम कुंडली दिखाएंगे, फिर हम अपना समय किस में लगाएंगे कि हम वो उपाय करेंगे। अरे बाबा, जितना समय उन सब में लगाया उतना समय अपने आप के साथ लगा लेते ना। तो चलिए आज के दिन हम प्रतिक्रमण करते हुए खुद को चेक करें कि हमने कहाँ-कहाँ अपनी कैपेबिलिटीज़ पर, अपनी एबिलिटीज़ पर डाउट किया है, कहाँ-कहाँ हमने खुद को रोका है, और उस रोकने के साथ हमारी नज़र दूसरों की कैपेबिलिटीज़ पर गई। आजकल जैसे हम देखें, बच्चे जब करियर चूज़ करते हैं तो वो करियर इस आधार पर चूज़ नहीं कर रहे हैं कि उनकी योग्यता क्या है, वो करियर इस आधार पर चूज़ कर रहे हैं कि फलां व्यक्ति ने फलां कॉलेज से सो एंड सो कोर्स किया, like MBA, engineering, whatever, mass media, so and so, और उसका आज इतना पैकेज है। वो क्या देख रहे हैं? पैकेज। वो क्या देख रहे हैं? उस व्यक्ति की उम्र जो उनकी अपनी है, तो उन्हें लगता है कि फलां ने वो डिग्री कर ली, उस कॉलेज में एडमिशन ले लिया और इसलिए उसको प्लेसमेंट पर इतने का पैकेज मिला।
राइट। और इसीलिए मुझे भी उसी कॉलेज में एडमिशन लेना है, वही कोर्स क्लियर करना है, क्योंकि मुझे वो पैकेज चाहिए। अभी हमने क्या किया, दूसरों की कैपेबिलिटी, दूसरों की उस वैभव संपन्नता पर हमने अपनी नज़रें गड़ा ली। हमारी नज़रें, हमारा फोकस जो हमारी योग्यता, हमारी कैपेबिलिटीज़ पर होना चाहिए, हमारे अपने टैलेंट पर होना चाहिए, हमारे पोटेंशियल पर होना चाहिए, वो नज़रें हमारी मुड़ गई किसी और की तरफ। और उनकी वो स्टेटस देखकर, उनका वो स्टैंडर्ड देखकर हम अपनी फोकस खो दिया। और वो फोकस खोकर हमने क्या कर लिया कि किसी एक दूसरे की योग्यता पर हमने कहीं ना कहीं अपने भीतर एक अट्रैक्शन पैदा कर दिया। और अट्रैक्शन के साथ साथ जेलसी भी, उसको मिला मुझे क्यों नहीं मिला, इसलिए नहीं आपको क्योंकि आपका फोकस अपने पोटेंशियल पर था ही नहीं, आपका फोकस दूसरों पर था, आपका फोकस उसके पैकेज पर था। हाँ, अगर आपका फोकस उसकी योग्यता पर होता, उसके पोटेंशियल पर होता और आपका ध्यान इस तरफ हो कि वो जो पोटेंशियल उसने जागृत किया है, उसने उजागर किया है, उसने अपनी टैलेंट को फ्लरिश किया है, मैं अपने टैलेंट को, अपने इनहेरेंट टैलेंट को कैसे फ्लरिश करूं, मैं कैसे खिलाऊं उसको, अगर हमारा फोकस इस पर हो तो निश्चित रूप से हम अपने जीवन के अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। लेकिन जब तक हमारा लक्ष्य किसी और का है, उधार का लक्ष्य है, जब तक हमारी दृष्टि उस उधार के लक्ष्य पर है, तब तक हम अपनी आत्मिक योग्यताओं को जगा नहीं पाएंगे। तो हम ध्यान दें कि आज हमें निरीक्षण करना है कि हमने कहाँ-कहाँ अपनी योग्यता पर शंका की। और शंका देने के रीजंस भी दे देते हैं हम लोग। वो तो मेरे को मुझसे अच्छे जानती है, उसी ने कहा तू ये नहीं कर पाएगी, इस रास्ते में बहुत मुश्किलें हैं, ये मेरा टैलेंट नहीं है, ये मेरा पैशन नहीं है। हम बहुत सारे एक्सक्यूज़ेस देते हैं। उन सारे एक्सक्यूज़ेस को जानकर, देखकर कि ये वाकई एक्सक्यूज़ेस है, ये मेरे डाउट्स है, ये हकीकत नहीं है, उनको जानकर अपने आप से अलग करें। जो जो यथार्थ नहीं है, फैक्ट नहीं है, ट्रू नहीं है, वो सारे एक्सक्यूज़ेस हैं, उन सबको जानकर पूरे संकल्प के साथ आज अप्पाणम वो सिरामी करें। और इसी के साथ हमें देखना है कि हमारी नज़रें जो हमारी योग्यता से हटी, वो किसी और की वैभव संपन्नता पर गई, किसी और की क्षमताओं पर गई, और वो क्षमता देखकर मेरे मन में मोह आया और मैंने अपने भीतर सो कॉल्ड टैलेंट को इम्पोज किया है, आरोपित किया है। फलां व्यक्ति ने इस तरह से डांस किया और देखो आज उसको है ना कॉलेज में इतना नाम मिल गया, मुझे भी कॉलेज में अपनी पहचान बनानी है, मैं भी डांस सीखूंगा, ये तो बहुत सिंपल है, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। लेकिन हम समझें कि वो सिंपल उसका पैशन था, उसकी योग्यता थी जिसे उसने इतनी सहजता से कर लिया। हम वो चीज़ अपने ऊपर आरोपित कर रहे हैं। हो सकता है हम बहुत अच्छे ओरेटर हैं, बहुत अच्छे वक्ता हैं, लेकिन हमारी मूल योग्यता एक वक्ता होने में नहीं, हमारी मूल योग्यता किसी को समझाने में है, किसी को सुनने में है। हम एक बहुत अच्छे टीचर हो सकते हैं, हम एक बहुत अच्छे काउंसलर हो सकते हैं, हम एक बहुत अच्छे HR हो सकते हैं। तो हम अपनी योग्यता को जानें कि ये अच्छा बोलना किस दृष्टि से है और उसके लिए आपको अलग-अलग रास्तों से गुजरना होगा। ऐसा नहीं है कि एक दिन आप किसी के सामने जाकर बैठेंगे, फलां व्यक्ति आपसे कहेगा और आपकी वो योग्यता खिल जाएगी। योग्यता को खिलने में हर मौसम के थपेड़े सहने होते हैं। एक फूल खिलता है, उससे पहले वो कितनी सारी चीज़ों से, कितनी सारी हार्डशिप से गुजरता है, कितने सारी चैलेंजेस से गुजरता है। पहला चैलेंज, जब वो बीज अपना सीड कोट छोड़ता है, वो जब अपना सीड कोट छोड़ता है तब वो उन सारे परेशानियों को सहन करता है, अपने उस डर को ओवरकम करता है कि मैं अपना ये खोल छोड़ूंगा तो क्या होगा। वो खोल छोड़ता है, फिर वो सारी न्यूट्रिएंट्स को जज्ब करता है और मिट्टी का सीना फाड़ के, धरती का सीना फाड़ के वो एक नन्ही सी कोपल निकलती है। अब आप सोचिए कहाँ तो वो सख्त मिट्टी और कहाँ वो नन्ही सी कोपल, लेकिन उसने उस परिस्थिति, उस परिसह को सहन किया, अपना धैर्य नहीं छोड़ा, अपने भीतर वो बढ़ने की जो चाहत थी, जो ललक थी, उसे नहीं छोड़ा और धीरे धीरे वो सारे मौसम के थपेड़े सहते हुए, बारिश, गर्मी, धूप, सर्दी, इनको सहन करते हुए वो एक छोटे से नन्हे से पौधे के रूप में पनपा। उसके बाद कली फूटी। आप कली को भी देखिए, बड़े सेफली गार्डेड होती है, इतना स्ट्रांग होता है कि कहीं लगता ही नहीं कि इसके भीतर से एक रंगीन फूल फूटेगा, लेकिन कली का वो खोल भी छूटता है और उसके भीतर से वो फूल खिलता है। फूल खिलता है, वो जानता है कि मैं खिलूंगा और उसके बाद थोड़ी देर बाद झड़ जाऊंगा, शायद एक या दो दिन मेरा ये जीवन है, लेकिन इसके लिए वो खिलना नहीं छोड़ता, अपनी उस योग्यता के उजागर करने के उस चरम को वो नहीं छोड़ता, वो उस चरम तक पहुंचता है, महकता है, वो स्वयं महकता है और इसीलिए वो अपने आसपास के वातावरण को भी महकाता है। अगर वो स्वयं नहीं महकेगा, उसको अपने छूट जाने का भय वो उसको जीत लेगा, तभी वो इस संसार को अपनी महक दे पाएगा। लेकिन उसके लिए उसकी जो शंका है, उसके भीतर का जो डर है, उसे ओवरकम करना होता है। उसी तरह से हम अपनी योग्यताओं पर भरोसा करें और किसी भी परिस्थिति और किसी भी अवस्था में अपना धैर्य ना छोड़ें। ये मौसम आया है तो हमें स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आया है। मौसम यानी कि ज़िंदगी के अलग-अलग मौसम, कभी हमें स्वीकार मिल रहा है, कभी हमें नकार मिल रहा है, कभी हमें एप्रिसिएशन मिल रहा है तो कहीं हमें गालियाँ भी मिल रही है। कोई बात नहीं, खाने में सारे रस ज़रूरी होते हैं। उसी तरह जीवन में पूरी तरह खिलने के लिए सारे मौसम ज़रूरी होते हैं। तो जो मिल रहा है उसे स्वीकार कर लीजिए और स्वीकार कर आगे बढ़िए। और जब हम स्वीकार करके अपने जीवन में आगे बढ़ रहे हैं तो अपनी योग्यताओं पर शंकाओं को धीरे-धीरे छोड़ते जा रहे हैं। तो आज शाम को प्रतिक्रमण करते हुए हम ध्यान देंगे कि हमने कहाँ-कहाँ अपनी योग्यताओं पर, अपने पोटेंशियल पर डाउट किया, क्यों किया, क्या कारण थे, हमारी नज़र हमारी योग्यताओं से फिसल कर कब दूसरों की क्षमता पर गई, कब दूसरों की कैपेबिलिटी, स्टेटस, उनकी वैभव संपन्नता पर गई और उसे देखकर हमारे भीतर क्यों खुद पर डाउट आया, क्यों हमारे भीतर वो ईर्ष्या या वो अट्रैक्शन आया, और हमने कहाँ-कहाँ परिस्थिति से घबरा कर, कहाँ-कहाँ आसपास के सिचुएशन को अडेप्ट नहीं किया और अपना पेशेंस लेवल छोड़ दिया। हमने कहाँ-कहाँ चैलेंजेस से घबरा कर कदम पीछे हटा लिया। इन तीन मुद्दों पर हम देखें कहाँ-कहाँ हम अपने आप से चूके, उस समभाव से चूके और अलग-अलग पोल्स पर गए। मध्य में नहीं रहकर, इस क्षण में नहीं रहकर हम अलग-अलग पोल्स पर गए। हमें ध्यान रहे, हम जैसे जैसे इन आवरणों को छोड़ते जाएंगे वैसे वैसे हम स्वयं के नज़दीक होते जाएंगे, सम्यक अवस्था को प्राप्त होते चले जाएंगे। सद्गुरुदेव की कृपा से ऐसा ही हो। ओम शांति।